Ayesha Ne Banaya Vicky Ko टास्क में अपना टारगेट, विक्की के ऊपर आयशा का बड़ा comment. Colors TV show Bigg Boss season 17 में हमें ये देखने मिल रहा है जैसा कि बिग बॉस के घर में एक फन टास्क हुआ था, जहां पर एक कंटेस्टेंट को दूसरे कंटेस्टेंट को पार्टी पूपर का टैग देना था, जिसका मतलब ये होता है कि कौन इस घर में आपको सबसे ज़्यादा नेगेटिव वाइब दे रहा है और सारी एक्साइटमेंट और एंजॉयमेंट को स्पॉइल करा रहा है। इस टास्क के दौरान विक्की को बनाया है आयशा ने अपना टारगेट। आयशा का ये कहना है कि विक्की से आती है उन्हें काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव वाइब्स। विक्की के मैनिपुलेशन के बारे में भी बात करती हुई दिखी है अभी अभी घर के अंदर आई wild card contestant Ayesha. Ayesha का विक्की पर यह कहना है कि विक्की उनके बारे में काफ़ी सारी नेगेटिव बातें करते हैं, जिसके कारण आयशा के आसपास काफ़ी नेगेटिव एनवायरनमेंट बनता जा रहा है और लोग आयशा को गलत समझ रहे हैं सिर्फ विक्की की बातों में आकर। आयशा का विक्की पर यह कमेंट करना पड़ा है भारी, क्योंकि बाकी कंटेस्टेंट्स नहीं करते हैं आयशा के इस बात से अग्री, लेकिन आयशा का ये सोचना है कि विक्की जानबूझकर आयशा के बारे में गलत बातें बोल रहे हैं और उनका नेगेटिव इंप्रेशन बना रहे हैं, जिसके चलते घर के बाकी कंटेस्टेंट भी आयशा को गलत समझने लगे हैं विक्की के बहकावे में आकर। वेल, क्या है आपका कहना विक्की के ऊपर आयशा के इस कमेंट का? हमें कमेंट्स के जरिए ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।